पंजाब दे विच माल गड़ियां रोके जान दे एलान तो बाद हुन पंजाब दी स्यासत भी पाक गई है अते किसाना दा संगर्ष वी पामबड बढ़ के उठन वाड़ा है दिल्ली दे विच किसान जते बंदियां दी बैठक है जड़ी ओ चल रही है चार वजे दे करीब प्रेस कॉंफरेंस करके किसान उस बैठक दा कोई नतीजा कड़नगे अते अगली रण नीती दा एलान करनगे कोई वड़ा एलान वी हो सकदा है दिल्ली दे रकाब गंज गुर्द्वारा साहिब दे हॉल दे विच किसाना दी बैठक हो रही है इसनों इतिहासिक बैठक कहरे है ने किसान क्योंके देविच सिर्फ टाई सो किसान जथे बंदिया नहीं है ग्यां देश दियां बालके होर भी जथे बंदियां आके किसाना दे नाल चुडियां ने 26 ते स्ताई नवंबर नू दिल्ली चलो जड़ा एक सदा है दिल्ली देविच वड़ा एक कट है ओस नू लेके भी कोई वड़ा एलान हो सकदा है किसाना ने कौमी पदर दा खाकावी त्यार कार लेया है ते आज जदी बैठक दे वेच कोई ना कोई वड़ा नतीजा जड़ा ओस सामने ओन वाला है जानकारी मिल रही है किसान एस संगा अर्शनू कौमी पदर दा संगा अर्श बनाओन दी राणनिती उलीक रहे ने ते पूरे संगा अर्शनू कौमी पदर ते लजान दी जड़ी चर्चा है ओ हो रही है ये चर्चा जड़ी शुरू होई जदो केंदर ने अडियल वतीरा अपनाया किसाना ने बाई एक्टूबर तो रेलवे ट्रैक खाली कार देते हैं इसी मालगड़ियां दे लई उस तो बाद रेलवे ने एलान किता है कि उनती अक्टूबर तक असी पंजाब दे विचे सारियां मालगड़ियां रोक रहे हैं जानकारी मेल दी है कि केंदर ने जुबानी आदेश देते ने फिर रेलवे ने फैसला लिया पर रेलवे अपने उपर ए लेर है कि असी ए जिड़ा एलान किता है ते जो भी रेलवे ने ब्यान देते हैं उभी थो आनों सुनावांगे उस तो पहला दास दिए कि मुख मंतरी कैप्टन मुरिंदर सिंग ने काल रेलवे मंतरी प्यूश गोईल नों चिठी लिखी सी कि तुसी निज़ी तो आते दखल देो इस मसले दे वेचते रेलवे ट्रैक खाली करन दे बावजूद जेड़ा तुसी रेल गडियां रोकन दा होकम सुनाया है उसते दुबारा तो सोचो पंजाब दे नार नार जम्मू कश्मीर ते लदाख वी परबाबित होण गे जे पंजाब दियां सारियां माल गडियां तुसी रोक देतियां ने इस करके सोचया जावे उसतो बाद रेल मंत्री प्यूश गोयल ने भी पंजाब दे मुख मंत्री कैपिन नमरेंदर सिंग नूँ चिठी लिखके जवाब दिता है के है के माल गडियां दी आवाज़ाई शुरू करनतो पहला तुसी गडियां ड्राइवरां ते सुरख्या गारड दाप्रोस अलो कहने तुसी ट्रेक खाली करवाओ असी रेल ने चलाउन दे लेई त्यार हां आप सबको पता है 24 से किसान बाईयों के द्वारा रेलवे ट्रैक पर धरना दिया जा रहा था और रेल गाड़ियों का संचालन बन था और 21 अक्टूबर को उन्होंने ये निड़ने लिया कि यात्री गाड़ियों को छोड़कर पाकी चीज़ों का संचालन कर ले दिया पर ये चीज भी समझनी होगी कि रेलवे एक बहुत ही कंप्लेक्स टेक्निकली इंटेंसिव और जैसे आपकी गाड़ियां चलती है उसकी सेफटी को मेंटेन करना उसके शेडूल को भी देखना बहुत जरूरी होता है तो जो जो गाड़ियां हमारी बहुत बहुत दुनों मेंसे खड़ी होई थी उनके रक्षण के लिए मेंटरियर्ण्स के लिए भी भी बेशा जाना था आपको यह समझना होगा कि परिशालंद पूरे देश से प्राप्त इंडेंटों के अधार पर लेक की उपलपता के अधार पर मेंटरेन्स कीनीट के अधार पर सेफ्टी को द्यान में रख करके किया जाता है और उसको माइक्रो मैनेज नहीं कर सकते हैं उसको रिस्ट्रिक्टिव इंवाइरमेंट में नहीं चला सकते हैं इसलिए रेल्वे के निड़ने लिया कि हम 23 तारिक की शाम को निड़ने लिया दो दिन बाद ही कि वही हम दो दिन के लिए इनवर्ड का रिस्ट्रिक्टिव लगाया गया था 2425 में लेकिन उसके बाद 25 सारिक को कल उसे चार दिन के लिए बढ़ा दिया गया कभी बैठेंगे कभी किस सब्सक्राइब करेंगे तो ऐसे इस स्थिति में परिचालन हो नहीं सकता है क्योंकि क्रू का लिं दिया यह सब चीजें बहुत आगे पीशे ध्यान में रख करके समन में स्थापित करके की जाती हैं तो ऐसी अनिश्चता के महौल में परिचालन संभव नहीं है ता पंजाब दे नाल ओहजा विभार कर रहे हो जी चीन दे नाल कर दे हो चीन ने साड़े फोजियान में शहीद गर दता तै तुसी उनना एपस बंद कर दती है टेकटॉक बंद कर दती ते हुण पंजाब दे नाल तुसी ओहोजा विवहार क्यों कर रहे हों जे कानून तुसी बनाये ने कानून बनाऊन तो बाद जे डेडा लोक का दा प्रतिकारम आ रहे हैं जे उसंगा अर्षदे विचना ता उन्ना नूं सांबन दी भी तुसी हिम्मत रखो ना जे तुसी नवी चीज ले अंधिया दा विरोध हो रहे हैं उस महाल नून जिठण दी हिम्मत है जड़ी ओ होनी चाहीं दिया हो कहने के मत्रया सलूक तुसी पंजाब दे नाल कर रहे हों की होन तुसी मक्की दी रोटी ते सरों दा साग खानते भी पाबंदी ला दे होंगे कह सरकार करी सरकार पंजाब सरकार नू बिलकुल सरकार दे होगी करोगी कर रहे हैं पर नाली नाला भी स्वाल पैदा होंदा है भी में गोहल साब पंजाब दी सरकार कौन करूगा पंजाब दी एकौनमी दी पंजाब दे किसान दी पंजाब दे मजदूरां दी वेपारियां नोज़ओनादी स्वर्खवाड़ी क्यों क्यों कर जम्मवारी है जिक इंदर सरकार ने बिल वनान दी अख्तियार ले ले ताकत लेली तद जम्मवारी भी उटे है आजे पंजब नु आनसारे समसे चोकडण दे पंजब दी बाँ फ़ंड दी लोड है ना कि बाँ मरूण प् इकनॉमिक संक्शन्स सुके इंदर दे इस होकम तो बाद रेलवे ने जड़ा फैसला लेया है उस दा विरोध पंजाब्दियां सारियां पार्टियां का रहे हैं ने चाहे सता तेरे कॉंग्रेस होवे आमाद भी पार्टी होवे श्रोमनी एकाली दल सब ने इतिनी खेदी कीती है ते कहा के बदला खोरी वाले रवये दे उत्तर आई है मोदी सरकार जे रेलवे दी गल कर लेये ता मंडल रेलवे मैनेजर राजेश अगरवाल ने खालस टीवी नो जानकारी देती है के 24 स्तंबर तो किसान जथे बंदियां वालो शुरू कीते गे अंदोलन दे कारण रेलवे सिवावा बंद कीती है गईया सी पंजाब दे वेचे 21 एक्तूबर नो किसान जथे बंदियां ने माल रेल गड़ियां मुर्तों बहाल करन दा एलान कीता उस तो बाद फिरोजपुरते अंबाला डवीजना दे वलो माल गड़ियां चलाईयां गईया इस दरान 173 माल गड़ियां चलियां पर दो दिना दे वेच्छी रुमाना अ जरूरी हुन दै जेडियां गड़ियां इनने पिछले दिना तो बांध पईयां सी औना नो मेंटेनेंस लईवी लजाया जाना सी पर जिहां संभव नी हो पा रहा सी इसले रेलवे ने फैसला लेया कि जदो तक स्थेती पूरी तरा बहाल नी हो जान दी हो तक पंजाब तो कोई भी माल रेल गड़ी नहीं चुलाई जाएगी ए पबंदी पहला चौवीतों पची क्तूबर तक सी हुन इसनू नती क्तूबर तक वदा दिता गया पर जिस तरीक के दम हौल चाल रहा हो सकता है कि रेलवे इसनू होर अगे वदा दे भी हुन गाला जान दी है कि माल ते इस फैसले दे नाल खाद दी सप्लाई है जड़ी पंजाब नू होनी सी ओपर बाबित होएगी पंजाब दे विच कांक दी बजाई है जड़ी ओवी शुरू हो चुकी है सो नंगल दे एक प्राइवेट सानतकार ने गुजरात तो लूण मंगाया सी जड़ी सप्लाई वड़ा रैक वी दना तो दूसरे सुब्याद विच खड़ा सी अखीरे रैक अंबाला मंगवा के सप्लाई सड़की रा रही पंजाब पहुंची तेज दे नार नाल लुदे आना दे कारोबारी भी केंदे काफी प्रबाबित होए ने ANID News दे मुताबिक लुदे आना Custom House Agents Association दे परदानने दसे है के 30 स्टंबर तो रेला बंध होन करके माल दी सप्लाई रुकी होई है जिदे करके Export यानि के नरियात दे ओरडर पूरे न कीते जा रहे ते कारोबार दा वड़ा नुकसान हो रहे है ते लुदे आना जंक्षना जड़ाओ पारदे सब तो बिजी स्टेशना ते पार्ती रेलवे दे चोटी दे 100 बुकिंग स्टेशना दे विचो एक है लुदे आना डीजल शेड दे विच एक सो चुरासी तो वाद दे इंजन शामिल ने जिना दे विच डब्लिव डिएम टू, डब्लिव डिएम थ्री ते डब्लिव एजी डी शामिल ने सो पंजाब दे विचो हुन गल कर लिए के केंदर ने फैसला ता लेले आ है गया, केंदर ने हुकम ता केंदर ने दित्ते ने पामे रेलवे इसनू अपना फैसला दास रहे है पर केंदर नू पंजाब तक माल गड़ियां रोके जान ना नुकसान किना खोएगा एस दी वी तथान दे मुताबिक जानकारी दे दे ये तार एक रिपोर्ट दास दिये के पंजाब चो रेलवे नू माल गड़ियां रही प्रती मीना 480 क्रोड रपेदी कमाई हुन दी सी जो हुन काटके 40 क्रोड रहेगी सी सुतरदात देने के केंदर सरकार ने कह देता है के रेलवे ले काटा तुसी चालो पर पंजाब नू माल गड़ियां रोक देतिाए जान माल गड़ियां दे नालता नुकसान होंदा है ते जड़ियां यात्री रेल गड़ियां ने उना दे नालवी पंजाब नू काफी नुकसान होंदा है कह दिये के रेलवे नू काफी नुकसान होंदा है ते निसो तो वार्द यात्री गड़ियां दी आवाजाई रुजाना हों दी है पंजाब दे विच जी दे विच हजारा यात्री रुजाना सफर कर देने ते रेल गड़ियां दी आवाजाई ठाप होन करके स्वारियां नू काफी मुश्किलां दा सामना करना पैर है ते एहुं जड़ा railway दी जानकाली दे मुताबिक 4 नवंबर तक यात्री घड़ियां जड़ियां रदकीतियां गईया ने उनना देविचो कोविड विशेष रेल घड़ियां छेने ते जड़ीया फेस्टिवल स्पेशल रेल गड़ियां पूरे देश देविच लाइयां गईयांने, पंजाब देविच लाइयां जानियां सी, ओ 10 रेल गड़ियांने ते ओ भी बांधने 4 नवंबर तक सो ए जड़ा पूरी दोवां तिरांदे विचकार टकरावाली स्थिती पैदा हो गई है केंदर सरकार दा पूरा तिरांदे नाल अडियल वतीरा देख रहे है परदान मंतरी ने भी कैदता है कि असी कानून लगू करन वाले फैसले तो पिछे नहीं हटांगे किसान भी कहा रहे हैं कि जो तक कानून रद नहीं हुंदे असी पिछे नहीं हटांगे दो में पासी तकरावाली स्थिती जड़ी बढ़ी होई है कि कि में इस स्थिती नाल नजिठ्या जावेगा क्योंकि केंदर सरकार दा एहें फर्ज हुंदा है जम्यवारी हुंदी है कि देश दे किसे भी सूबे दे विच जे लोक नराज ने उसनों किस तरीके दे नाल नजिठ्णा है संजीर की दे नाल पर एथे केंदर सरकार पूरी तरह दे नाल अड रही है किसान देश दा एक जरूरी व्यक्ति होंदा है जिसने अनाज उगोना होंदा है अनाज ही किसे भी व्यक्ति दे जोन दे रेंड दी एक पहली लोड होंदी है सो केंदर सरकार हुण की एसे तरह अडियल वतीरा रखेगी पंजाब नू इस तरीके दिनाल दरकिनार करेगी ए देखना भी काफी एहम है गया ते किमें इस मसले दा हल होगा ज़ो दो में तरह अडियां खडियां ने एते भी अपनी गौर बनी रहेगी तानवाद